सुप्रभात बच्चों, मैं आपकी हिंदी शिक्षिका Ragini Dixit पुनः उपस्थित हूँ आपकी हिंदी कक्षा में एक नया पाठ लेकर के। पाठ कौन सा है? छः, प्रकृति सन्देश। आपको पता है प्रकृति हमें क्या सीख देती है बच्चों? प्रकृति हमें देने का संदेश देती है कि हम दूसरों को कुछ देने वाले बने। प्रकृति ने हम मनुष्यों को सबसे समझदार बनाया है। प्रकृति ने हम मनुष्यों को कैसा बनाया है? सबसे समझदार। प्र, प्रकृति ने ही पर्वत, सागर, पृथ्वी, आकाश भी बनाए हैं और ये तो आप सभी को पता है। प्रकृति ने पर्वत, सागर, पृथ्वी और आकाश बनाए हैं। इनसे हम कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। अब हम जानते हैं इस कविता के माध्यम से कि प्रकृति हमें क्या सीख देती है। पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ। पर्वत मतलब पहाड़। क्या कहता है बच्चों कि अपना शीश उठा करके, मस्तक को ऊंचा करके हमें जीना चाहिए और अच्छे कामों से हम ऊंचे बन सकते हैं। तो पर्वत कहता शीश उठा शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ। हमें क्या संदेश देता है कि जीवन में अच्छे काम करें। ऐसा संदेश हमें ये पंक्तियाँ देती हैं। सागर कहता है लहराकर, सागर क्या संदेश देता है? मन में गहराई लाओ। जैसे सागर की लहरें हैं वैसे ही हमारे मन में भी गहराई होनी चाहिए। सागर कहता है लहराकर मन में गहराई लाओ, मतलब हमें मन में अच्छे भाव रखना चाहिए। इसके बाद पंक्तियाँ क्या कहती हैं? समझ रहे हो क्या कहती है? आप समझते हैं क्या कह रही हैं? उठ उठ गिर गिर तरल तरंग। क्या कहती है तरल तरंग? देखिए तरल का क्या अर्थ है? पानी के जैसा बहने वाला। तरंग का क्या मतलब है? लहर। तो लहरें हमें क्या सिखाती हैं कि यदि हमें हम गिरते हैं तो फिर हमें संभल जाना चाहिए। यदि कोई समस्याएं आती हैं तो मुश्किलें आती हैं अगर, तो हमें उनके ही साथ सहारे के, संघर्ष के फिर से खड़े हो जाना चाहिए। भर लो भर लो अपने दिल में, क्या है अर्थ? भर लो भर लो पंक्तियां हैं अपने दिल में मीठी मीठी मृदुल उमंग। अपने मन में महान उत्साह की भावनाओं को भरो। मृदुल मतलब मीठी, ऐसी उमंग अपने दिल में मुलायम मुलायम उमंगें आपको अपने मन में भर लेनी चाहिए।
खुशी देने वाली उमंगें, दूसरों को देने वाले भाव, ऐसे आपके मन में भाव पैदा हो जाने चाहिए। पृथ्वी कहती धैर्य ना छोड़ो, तो प्रकृति का एक अंश पृथ्वी भी है। तो पृथ्वी क्या सिखा रही है बच्चों कि कितनी भी मुश्किलें हों आपके सामने, आपको धैर्य से काम लेना चाहिए, अपना धैर्य नहीं छोड़ना चाहिए। तो प्रकृति क्या सिखा रही है हमें कि अपना कभी भी धैर्य मत छोड़ो। जीवन में चाहे जितना संघर्ष हो, चाहे जितनी कठिनाइयाँ हों, हमें उनका सामना करते हुए पुनः खड़े हो जाना चाहिए। कितना ही हो सर पर भार, धरती के सर पे कितना सारा बोझ है, बहुत सारा बोझ है, कितने सारे लोगों को वो अपने ऊपर रखती है, धारण करती है। पेड़ पौधे, पशु पक्षी, जितने भी लोग हैं सृष्टि के, सभी का भार पृथ्वी ढोती है, पर कभी नहीं कहती है या ऐसा है मैं ये नहीं कर सकती। वैसे ही हमें भी होना चाहिए, धैर्य धारण करने वाला होना चाहिए। नभ कहता है फैलो इतना। नभ का क्या मतलब है बच्चों? हाँ, आकाश। नभ क्या सिखाता है? इतना विशाल हृदय बनाओ, इतने बड़े बनो आप कि ये जो संसार है, ये जो सृष्टि है, जो यहाँ के लोग हैं, इसको आप अपने मन में भर लो। क्योंकि हमें किसी को देने वाले बनना चाहिए, आश्रय देने वाला, सहयोग देने वाला, मन को सुख देने वाला हमें बनना चाहिए। तो प्रकृति हमें यही सिखाती है कि हमें कुछ ना कुछ किसी ना किसी को समय पड़ने पर ज़रूर देना चाहिए। तो आपने सीखा और पढ़ा कि प्रकृति हमें देने वाला बनने की सीख देती है। तो आप भी अपने मित्रों की सहायता करेंगे, जिनको आपकी ज़रूरत है आप उनकी सहायता अवश्य करेंगे। अब इस इसके रचनाकार कौन हैं? सोहनलाल द्विवेदी इस कविता के रचनाकार हैं। रचनाकार मतलब लिखने वाला। अब शब्दार्थ के बिना तो हर चीज़ अधूरी है, तो हमें शब्दों के अर्थ भी पता होना चाहिए बच्चों। तो पर्वत का क्या अर्थ है? पहाड़। तरल पानी के जैसा बहने वाला। तरंग मतलब लहर। मृदुल मुलायम। उमंग का अर्थ तो सभी को पता है, जोश से भरा हुआ। धैर्य मतलब धीरज धारण करने वाला, मुश्किलों में ना घबरे घबराने वाला। भार मतलब बोझ। नभ मतलब आकाश। इसके बाद हम पेज पलटेंगे फोर्टी two page number. पर्वत हमसे क्या कहता है? क्या कहता है पर्वत हमसे बच्चों? कि शीश उठा करके जीना सीखो। पृथ्वी हमसे क्या कहती है? चाहे जितना भार हो मन में, जीवन में, हमें संघर्ष के साथ आगे बढ़ना चाहिए। अब हम शब्दों को शुद्ध करके लिखेंगे। पर्वत पर्वत, पृथ्वी पृथ्वी, ढकना ढकना, ऊँचा ऊँचा। फिर अब शब्दों की शब्दों की विशेषता बताएँगे हम। विशेषता बताने वाले शब्दों को चुनकर लिखेंगे। सा, सागर कैसा है? गहरा। पानी कैसा है? साफ। छड़ी कैसी है? लंबी। बालक कैसा है? अच्छा। गुलाब कैसा है? लाल। सभी को पसंद है ना लाल गुलाब? शरबत कैसा है? मीठा। तो जो किसी की विशेषता बताते हैं वो क्या कहलाते हैं बच्चों? विशेषता वाल बताने वाले शब्द विशेषण। वैसे ही अन्य प्रश्न भी इसमें दिए गए हैं, वो हम करेंगे। बुक से, पुस्तक से ही इनका अभ्यास करेंगे, जो नहीं लिखने वाले प्रश्न हैं उनका। वैसे ही हम फिर से पीछे की ओर चलेंगे, पेज नंबर थर्टी फाइव। एक और कविता है हवा और सूरज। ये कविता भी आप पढ़ सकते हैं, इसका अभ्यास कर सकते हैं। इसके और भी अन्य भी प्रश्न आप अगर यदि आपके पास समय है तो आप कर सकते हैं। ये कविता भी देने की और गुस्सा न करने की सीख देती है। तो बच्चों, आपको मैं समझती हूँ प्रकृति का संदेश कविता आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप इसको पुनः याद करेंगे, सुंदर अक्षरों में लिख करके इसका अभ्यास भी करेंगे। घर में रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।